हाय एवरीवन, आज मैं SILK LEHENGA DUPATTA स्टाइल करना आपको बताऊंगी। यहाँ पर ये देख रहे हैं मेरा सिल्क का lehenga है और इसका colour combination grey and red colour है। साइड में आपको जिप मिल जाती है। थोड़ी सी डिटेल आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस तरीके से आपको जिप मिल जाती है। एंड यहाँ पर आप देख रहे हैं फिटिंग भी काफ़ी अच्छी है, मुझे कुछ नहीं करना पड़ा, सेमी फिटिंग मुझे मिला था lehenga. इसकी क्वालिटी बहुत ही अच्छी, इनर फैब्रिक भी काफ़ी अच्छा है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ आपको ब्लाउज कैसा मिल जाता है। इसमें आपको ब्लाउज पीस मिलता है ग्रे कलर का, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, वो भी सिल्क का ही है। और यहाँ पर दुपट्टा आपको रेड कलर का मिल रहा है, वो भी सिल्क का है। तो ठीक है, इस तरीके से आपको ब्लाउज़ और दुपट्टा मिल रहा है। यहाँ पर मैंने कंट्रास्ट में ब्लाउज़ पहन लिया है। इस तरीके से आपको फैब्रिक मिल जाता है ब्लाउज़ का और दुपट्टा आपको मिलने वाला। अब मैं दुपट्टा स्टाइल करना बताऊंगी आपको। दुपट्टे की आप लेंथ देख सकते हैं। फर्स्ट स्टाइल में आपको करना क्या है, एक कॉर्नर से आपको इस तरीके से प्लीट्स बनानी है, जैसे कि आप साड़ी में बनाते हो ठीक उसी तरीके से आपको प्लीट्स बनानी है। और सिल्क के लहंगे के साथ साथ आपको इस तरीके के दुपट्टे मिल जाते हैं। काफ़ी कलर अवेलेबल हैं लहंगे के, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेक कर सकते हैं। एंड यहाँ पर मैंने प्लीट्स बना ली है और हाथ से इस तरीके से झड़क दिया। हाथ से इस तरीके से आपको प्रेस करने कर लेना है, जिससे कि आपकी जो दुपट्टे की प्लीट्स हैं वो थोड़ी बैठ जाती हैं, सेट हो जाती हैं। और फिर उनको इस तरीके से पकड़ते हुए आप प्लीट्स तैयार कर लें। काफ़ी इजीली तैयार हो गई हैं, हाथ से प्रेस कर दो, काफ़ी अच्छे से सेट हो जाती हैं इस तरीके से। जितना हम पल्लू लेना चाहते हैं, जैसे कि साड़ी में लेते हैं, ठीक उसी तरीके से आपको पल्लू बना लेना है इसका इस तरीके से। और इस दुपट्टे को मैं कई तरीक़ों से स्टाइल करना बताऊंगी। तो इस तरीके से प्लीट्स बनाने के बाद मैंने शोल्डर पर रख लिया और रखने के बाद एक छोटी सी पिन के साथ मैंने अटैच कर दिया है इस तरीके से। ये मेरा थोड़ा पल्लू बन चुका है इस तरीके से। और अब इसको क्या करना है, ऊपर से इस तरीके से पकड़ना है और प्लीट्स को थोड़ा सा हमें सेट करना है, हाथ से प्रेस करना है। इस आजकल ये काफ़ी ट्रेंड में भी है lehenga एंड दुपट्टा दोनों ही। तो इस तरीके से हाथ से प्रेस कर करते हुए आपको क्या करना है, साड़ी दुपट्टे सॉरी दुपट्टे का एक कॉर्नर इस तरीके से पकड़ना है। एंड यहाँ पर बैक साइड में आप इस तरीके से लेके, ज़्यादा बैक साइड में आपको नहीं जाना है इस तरीके से, क्योंकि दुपट्टे की जो लेंथ है वो ठीक आप देख रहे हैं, ठीक यही ऐसा ही दुपट्टा आपको मिलेगा। आप किसी भी कलर का lehenga ले लें, बस इनके जो कलर है वो चेंज हो जाते हैं। तो इस तरीके से साइड में आपको क्या करना है, इन कर देना है और हाथ से इस तरीके से जो हमने प्लीट्स बनाई थी उनको हाथ से इस तरीके से आप सेट कर दो। ये भी काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि शॉर्ट दुपट्टे होते हैं उनको इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। आप क्रॉस में भी इस तरीके से करते हुए एक छोटी सी पिन के साथ यूज़ कर सकते हो।
एंड सेकंड स्टाइल में आपको करना क्या है, इस तरीके से आपको दुपट्टा सेट करना है। मेरा पल्लू में पिन लगा हुआ है और इसको मैं क्या करती हूँ, इस तरीके से पकड़ते हैं एक कॉर्नर से और इस तरीके से पहले तो मैंने पकड़ा, उसके बाद से यहाँ पर आपको क्या करना है, छोटी छोटी प्लीट्स बनाने के बाद यहाँ पर आप देख रहे हो इस तरीके से प्लीट्स बनाने के बाद यहाँ पर इस तरीके से सेट करते हैं और हाथ से प्रेस करते हुए आपको इस तरीके से, और यहाँ पर भी आपको एक छोटी सी पिन यूज़ करनी है और लहंगे के साथ अटैच कर देना है इस तरीके से। तो ये सेकंड स्टाइल भी काफ़ी अच्छा लगता है। इस स्टाइल से आप अपने लहंगे या दुपट्टे को स्टाइल कर सकते हो इस तरीके से। काफ़ी दिन से मेरे पास रिक्वेस्ट भी आ रही थी, इसलिए मैंने ये lehenga लिया है इस तरीके से। तो ये फाइनली लुक हो गया आपका। और चाहे तो आपने कोई एक्सेसरीज़ लगानी है कमर में वो लगा सकते हो, चैन वगैरह कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो। आजकल बेल्ट भी काफ़ी ट्रेंड में है, गोल्डन कलर की बेल्ट आती हैं, उनको भी आप यूज़ कर सकते हो इस तरीके के लहंगे के साथ और दुपट्टे के साथ। तो ये लुक भी काफ़ी अच्छा लगता है इस तरीके से। और इस लहंगे की खासियत मुझे क्या अच्छी लगी कि एक तो इसका फैब्रिक काफ़ी अच्छा है। नेक्स्ट स्टाइल में आपको करना क्या है, प्लीट्स मैंने खोल दी इस तरीके से एंड इसको मैं लेके आती हूँ बैक साइड से इस तरीके से। बैक साइड से लेके आते हैं इस साइड से, क्योंकि ये जो मेरा दुपट्टा है ज़्यादा बड़ा नहीं है, मैंने वहाँ पल्लू भी निकाला है। तो इसको मैं क्या करूँगी इस तरीके से करते हुए, और सामने जो प्लेट्स आती है ना, फर्स्ट प्लेट्स हमारी आती है, इसको हम सेट कर लें कॉर्नर को फर्स्ट प्लेट के साथ। और इस तरीके से मैंने लहंगे के साथ अटैच नहीं किया है क्योंकि अब ये बनारसी, ये क्योंकि सिल्क का दुपट्टा है तो ये इधर उधर थोड़ा सा ज़रूर होगा, इसलिए मैंने इसको क्या किया है, पल्लू के साथ जो प्लीट्स होती है उसके साथ इस तरीके से अटैच कर दिया है सामने की तरफ। तो आपका थोड़ा सा पल्लू इधर उधर भी होगा तो उसके अकॉर्डिंग आपका ये सेट हो जाएगा, आप कर सकते हैं। ये मैंने बहुत सारे स्टाइल आपके साथ शेयर किए हैं, आपको जो अच्छा लगे आप कर सकते हो। एंड नेक्स्ट स्टाइल में आपको करना क्या है, पल्लू आपको वैसे ही लगे रहने देना है एंड जो दुपट्टे का एक कॉर्नर ऐसे लेना है इस तरीके से, और लेते हुए हम यहाँ पर ऐसे सेट करते हैं हाथ से, और हाथ से सेट करने के बाद आपको यहाँ पर एक छोटी सी पिन के साथ पिन अप कर देना है इस तरीके से। तो ये लुक भी काफ़ी अच्छा लगता है यहाँ पर देखिए। और ये जो मैंने ब्लाउज़ कंट्रास्ट में पहना हुआ है, मैं कुछ ऐसे ब्लाउज़ हैं जो हमेशा अपने पास रखती हूँ, मैंने पहले भी वीडियो डाली थी ब्लाउज़ की। तो अगर आपका इंस्टेंट ब्लाउज़ स्टिच नहीं है तो ऐसे ही कुछ मिक्स एंड मैच करके पहन सकते हैं। इस तरीके से आप क्रॉस में भी अपने दुपट्टे को सेट कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट स्टाइल में आपको करना क्या है, इस तरीके से एक साइड से दुपट्टे को पिनअप लगे रहने दें एंड हाथ से इस तरीके से आपको सारी प्लीट्स को सेट करना है। इस तरीके से सिल्क का दुपट्टा है तो, और आपको इस तरीके से करते हुए यहाँ पर अच्छे से हाथ से सेट करना है, काफ़ी अच्छे से सेट हो जाता है। हाथ से प्रेस कर दोगे बिल्कुल सेट हो जाएगा। एंड इसको इस तरीके से फ्री स्टाइल भी आप छोड़ सकते हो। आपने ना पीछे कोई पिनअप करनी है ना आगे कोई पिनअप करनी है दुपट्टे में, सिर्फ शोल्डर पर पिनअप करते हुए आप इस तरीके से भी छोड़ सकते हैं। एंड आप बेल्ट यूज़ कर सकते हैं सामने की तरफ, कमर में कोई चैन यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टाइल में मैंने क्या करना है, राइट हैंड की तरफ से अपना जो पल्लू है वो लेके आना है आगे की तरफ इस तरीके से। एंड बैक साइड से आप अपने दुपट्टे को इस तरीके से पकड़ें, इस तरीके से, और पकड़ते हुए सामने की तरफ थोड़ा सा साइड में इस तरीके से इन कर लें, इस तरीके से। यहाँ पर भी आप बेल्ट यूज़ कर सकते हैं, आप कोई चैन यूज़ कर सकते हैं और शोल्डर पर पिन से पिन अप कर लें। तो ये स्टाइल भी काफ़ी अच्छा लगता है। अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कमर में आप एक्सेसरीज़ वगैरह कुछ भी आप पहन सकते हैं, बेल्ट वगैरह काफ़ी ट्रेंड में काफ़ी चीज़ें हैं आजकल ट्रेंड में, तो ये चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। एंड नेक्स्ट स्टाइल में आपको करना क्या है, कमर से निकालते हुए पल्लू को राइट हैंड की तरफ रहने दें एंड कमर से निकालते हुए आप अपने हाथ में इस तरीके से लाकर और एक पिन से पिन अप कर लें। वो हाथ में एक तरफ से सेट हो जाता है। ये लुक, ये कुछ स्टाइल थे जो मैंने आपके साथ शेयर किए। आपको जो अच्छा लगे आप अपने लिए चूज़ कर सकते हैं, स्टाइलिंग कर सकते हैं। बस इतनी सी वीडियो थी जो आज मैंने शेयर की। Thanks for watching, bye bye, take care, love you.